ओम नमः शिवाय। स्वागत है आप सभी का मेरे Bhakti Bhavna YouTube channel पर। दोस्तों, आज मैं आपको श्रावण मास की नौ ऐसी राशियों के बारे में जानकारी दूंगा। ये राशियां बेहद ही भाग्यशाली और लकी रहने वाली हैं। पूरे श्रावण मास में इन राशियों का योग बहुत ही अच्छा है। महाकाल भोलेनाथ प्रसन्न होकर के इनकी मनोकामना पूरी करेंगे, मनवांछित फल इनको प्रदान होंगे। दोस्तों, श्रावण मास का महीना बहुत ही अच्छा है, बड़ा पवित्र महीना है और श्रावण मास में कई ऐसे पर्व आते हैं जिस पर पूजा करने से हमारी मनोकामना पूरी हो जाती है। माता पार्वती, भगवान शिव को प्रसन्न करना है, भगवान शिव का आशीर्वाद चाहिए तो माता पार्वती को मनाइए। माता पार्वती की पूजा जरूर करें। सुहागिन महिलाएं माता पार्वती की पूजा करती हैं, उनको पुत्र प्राप्ति, अटल सौभाग्य का वरदान प्राप्त होता है, धन प्राप्ति का वरदान प्राप्त होता है, जीवन में आ रहे सारे दुख दूर हो जाते हैं। आपको विशेष रूप से ध्यान रखना चाहिए कि श्रावण मास में प्रतिदिन शिवलिंग का अभिषेक करें। श्रावण मास में प्रतिदिन शिवलिंग पर बेलपत्र चढ़ाएं। श्रावण मास में प्रतिदिन शिवलिंग पर क्या करना है? प्रतिदिन शिवलिंग पर गाय का दूध, गाय का घी, शहद, बेलपत्र, धतूरे का फल, धतूरे के पुष्प, ये चीजें जरूर चढ़ाएं और साथ ही खीर का प्रसाद। पूरे सावन के महीने ये नियम बना लीजिए। बेलपत्र आपको अर्पण करनी करनी है। देखना कितनी जल्दी आपकी मनोकामना पूरी होती है, पूरे श्रद्धा भाव से। ये पूजा आप घर पे भी कर सकते हैं। श्रावण मास में नौ राशियां बेहद ही भाग्यशाली हैं। सबसे पहली है मेष राशि, धन प्राप्ति, संतान का सुख, साथ ही परिवार में शुभ मंगल कार्य संपन्न होंगे। बहुत ही अच्छा योग एक प्रकार से आप कह सकते हैं। दूसरी राशि है वृषभ राशि, जो बहुत ही अच्छी और भाग्यशाली रहने वाली। वृषभ राशि वालों के ऊपर महाकाल भोलेनाथ प्रसन्न रहेंगे और साथ ही देवगुरु बृहस्पति की शुभ दृष्टि, शुक्रदेव की शुभ दृष्टि, शुक्राचार्य भगवान शिव के भक्त हैं तो आपको विशेष लाभ मिलने वाला है। कर्क राशि लाभान्वित रहने वाली है। कर्क राशि वालों को विशेष लाभ मिलेगा। चंद्रमा की यह राशि, भगवान शिव चंद्रमा को सिर पर धारण करते हैं और चंद्रमा भगवान शिव की नियमित रूप से पूजा करते हैं, तो ये राशि बहुत ही भाग्यशाली रहने वाली है। चावल, साबुत चावल शिवलिंग पर अर्पण करें। सिंह राशि, यह राशि सूर्य की राशि है, जो भगवान शिव के भक्त हैं, आपको विशेष लाभ मिलेगा, आपकी प्रत्येक मनोकामना पूरी होगी। तुला राशि बहुत ही भाग्यशाली रहने वाली है। शुक्र की यह राशि पुत्र धन का लाभ, व्यापार में उन्नति व नौकरी में प्रमोशन मिलेगा। देवगुरु बृहस्पति की धनुराशि बहुत ही भाग्यशाली रहने वाली है। मकर राशि और कुंभ राशि, दोस्तों ये राशियां इतनी भाग्यशाली हैं जिनका योग बहुत ही अच्छा है। साथ ही मीन राशि, जो पुत्र धन का लाभ मिलेगा, विशेष ही लाभान्वित रहेगी। ज्यादातर ये राशियां श्रावण मास में शुभ रहने वाली हैं।